Hello everyone, welcome to my YouTube channel JK tutorial. Students, हम कर रहे थे क्लास सेवन्थ की साइंस का chapter nine that is soil, जो कि हम लास्ट वीडियो में कंप्लीट कर चुके हैं। आज डिस्कस करेंगे इसके टेक्स्ट क्वेश्चंस के बारे में, लेकिन उससे पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, वो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन है जो ये आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, in addition to the rock particle the soil contain. अब आपको पता है जो सॉइल है वो रॉक पार्टिकल्स की बनती है और रॉक पार्टिकल के साथ साथ सॉइल के अंदर क्या होता है, एयर और वाटर होता है, वाटर और प्लांट्स होते हैं, जब minerals, organic matter, air and water होते हैं, जब वाटर, एयर और प्लांट्स होते हैं। तो जो हमने वीडियो में भी डिस्कस किया हुआ है कि सॉइल के अंदर रॉक्स पार्टिकल के साथ साथ मिनरल्स, ऑर्गेनिक मैटर, एयर और वाटर ये सभी प्रेजेंट होते हैं। पता है ना, सॉइल के अंदर मिनरल्स भी होते हैं और ऑर्गेनिक मैटर भी होते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी सबसे ज़्यादा किस में होती है? सैंडी सॉइल में होती है, क्ले सॉइल में होती है, लोमी सॉइल में होती है, या सैंड और लोम वाली सॉइल में के मिक्सचर में होती है। तो ये आपने हमने वीडियो में भी बताया था कि ये कैपेसिटी किस में ज़्यादा होती है वाटर होल्डिंग की, क्ले सॉइल में। नेक्स्ट आपको क्वेश्चन नंबर थ्री है, यहाँ पे आपको दो कॉलम दिए गए हैं जो आपने मैच करने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको दिया गया है a home for living organism. Living organism का जो होम क्या है, ऑल काइंड्स ऑफ सॉइल, ठीक है। सभी काइंड्स की जो सॉइल है वहाँ पे छोटे छोटे living organism, small insect, earthworm, सभी का घर कहाँ पे होता है, सॉइल के अंदर होता है। अपर लेयर जो है सॉइल की वो क्या होती है, डार्क कलर की होती है। ये तो ऑलरेडी आपको पता है, जो ऊपर वाली सबसे ऊपर वाली लेयर होती है सॉइल की वो डार्क कलर की होती है। सैंडी सॉइल के अंदर क्या होते हैं, पार्टिकल का साइज़ जो होता है वो बड़ा होता है, means large size of particles. Middle layer जो होती है सॉइल की उसके अंदर ह्यूमस की मात्रा कम होती है, लेस अमाउंट होता है ह्यूमस का, क्योंकि ह्यूमस की ज़्यादा मात्रा कहाँ पे होती है, अपर लेयर जो होती है सॉइल की। क्ले सॉइल के अंदर स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं और वो पैक्ड होती है क्ले, इसमें से ईजिली जो हवा है वो पास नहीं कर सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, explain how soil is formed. जो कि हमने वीडियो में भी डिस्कस किया हुआ है कि soil is formed by the process of weathering. तो यहाँ पे ही है कि वेदरिंग किसकी होती है, रॉक्स की। वेदरिंग होती क्या है, जब ब्रेकडाउन होता है रॉक्स का, किसके कारण, एयर, विंड एंड वाटर के कारण। सॉइल फॉर्मेशन एक स्लो प्रोसेस है, ये धीरे धीरे बनती है, लेकिन ये हर समय होती ही रहती है। सॉइल फॉर्मेशन के दो स्टेप होते हैं। जो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होता है, टूटना, ब्रेकअप होना, जब वेदरिंग और रॉक्स वो होता है, रॉक ब्रेक होकर स्मॉल पार्टिकल्स में डिवाइड हो जाती है। ये स्मॉल पार्टिकल मिक्स करते हैं जो भी ह्यूमस, ऑर्गेनिक मैटर होता है ना, उसको ह्यूमस बोलते हैं। पत्ते हो गए जड़े हुए, सूखे हुए, जो इंसेक्ट वगैरह हो गए, फिर वो क्या बनाते हैं, वो सॉइल बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, how is clay soil useful for crops. Clay soil जो होती है वो कैसे यूज़फुल है आपके क्रॉप्स के लिए, फसलों के लिए।
जैसे कि हमने ये वीडियो में भी डिस्कस किया था कि क्ले सॉइल में क्या होता है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी होती है, उसमें बहुत सारा ह्यूमस होता है जिसके कारण सॉइल जो होती है ज़्यादा फर्टाइल हो जाती है। क्ले सॉइल में आपका ह्यूमस ज़्यादा होता है, ये फर्टाइल होती है, इसलिए सूटेबल है आपके किसके लिए, सीरियल्स के लिए, जैसे कि वीट हो गए, ग्राम हो गए। ऐसी सॉइल अच्छी होती है क्योंकि इसके अंदर वाटर रिटेनिंग कैपेसिटी अच्छी है, ये वाटर को होल्ड करके रखती है। जैसे फॉर पैडी के लिए सॉइल जिस, जिसमें क्ले हो, ऑर्गेनिक मैटर हो और अच्छी कैपेसिटी हो रिटेन करने की वाटर, वो आइडियल है। मसूर वगैरह हो गए, जहाँ दूसरी पल्सेस दालें होंगी उनके लिए लोमी सॉइल जिसके जिसके अंदर जो ड्रेन करती हैं वाटर को ईजी, जितना रिक्वायर हो उतना ही अपने अंदर रखती हैं। तो यही बताया है कि क्ले सॉइल कैसे यूज़फुल है, इसके लिए आप लोमी सॉइल का चाहे रहने दें, यहाँ तक आपका आएगा क्ले सॉइल का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, डिफरेंस बताइए क्ले सॉइल और सैंडी सॉइल में। देखिए जो आपकी क्ले सॉइल होती है उसमें साइज़ होता है जो पार्टिकल्स का वो ज़्यादा, उसका रेशियो किसके साथ हाई होता है सॉइल के साथ। देखिए सैंडी सॉइल में लार्ज पार्टिकल्स होते हैं, यहाँ पे फाइन पार्टिकल्स होते हैं, पार्टिकल्स का साइज़ ज़्यादा नहीं होता, लेकिन सैंडी सॉइल में पार्टिकल का साइज़ जो होता है वो बड़ा होता है। क्ले सॉइल में सॉइल क्या करती है, वाटर को रिटेन करके रखती है, इसलिए हमेशा वो स्टिकी सी लगती है और वेट भी होती है। लेकिन सैंडी सॉइल जो है उसके पार्टिकल जो है आपस में पैक्ड नहीं होते, उनके बीच में एयर भी पास हो जाती है, उनके पार्टिकल आप क्या होते हैं, लूज़ होते हैं, लूजली पैक्ड होते हैं, पैक्ड तो होते ही नहीं है। क्ले सॉइल जो है वो सूटेबल है आपके कौन से क्रॉप्स के लिए, पैडी, वीट एंड ग्राम के लिए। सैंडी सॉइल आपकी सूटेबल होती है वेजिटेबल्स के लिए, पीनट्स के लिए या कॉटन की कल्टीवेशन के लिए। क्ले सॉइल जो है difficult to plough when wet, जब ये बहुत ज़्यादा गीली हो जाए तो इसको जोतना, प्लफ करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन सैंडी सॉइल जो है वो ईज़िली सूख जाती है। कैसे सूख जाती है, क्योंकि उसमें से हवा जो है ईज़िली पास कर जाती है, ये वाटर को अपने अंदर ज़्यादा देर तक रिटेन करके नहीं रखती, इसलिए इसको प्लफ करने में ज़्यादा मुश्किल नहीं होती। नेक्स्ट आपको क्वेश्चन नंबर सेवन है, स्केच कीजिए क्रॉस सेक्शन सॉइल की और लेबल कीजिए उसकी अलग अलग लेयर्स को। उसके लिए आपको डायग्राम भी ड्रा करनी पड़ेगी। वो वर्टिकल सेक्शन जिसमें अलग अलग लेयर्स जो हैं सॉइल की शो की जाएँ उसे हम सॉइल का प्रोफाइल कहते हैं। हर एक लेयर का अपना अपना फील है, टेक्सचर है, कलर है, डेप्थ है, केमिकल कंपोजिशंस हैं। ये इन लेयर्स को हम क्या कहते हैं, हॉरिजॉन्स भी कहते हैं। जो सबसे ऊपर हॉरिजॉन होता है वो जनरली डार्क कलर का होता है, उसमें ह्यूमस की क्वांटिटी ज़्यादा होती है और मिनरल्स भी होते हैं। ह्यूमस के कारण ये सॉइल फर्टाइल होती है, प्रोवाइड करती है न्यूट्रिएंट्स जो भी हैं किसके लिए, प्लांट्स के लिए। ये लेयर जनरली सॉफ्ट होती है, पोरस हवादार भी होती है और वाटर को रिटेन करके रखती है अपने अंदर।
इसको टॉप सॉइल भी कहा जाता है और ए हॉरिजॉन भी कहा जाता है। नेक्स्ट जो लेयर है उसमें कम क्वांटिटी होती है ह्यूमस की, लेकिन मिनरल्स ज़्यादा होते हैं। ये लेयर जनरली हार्ड होती है और कॉम्पैक्ट होती है और इसलिए कॉम्पैक्ट मीन्स हार्ड सी होती है ना, बीच में इसलिए इसको आप खोद नहीं सकते। और इसको बी हॉरिजॉन भी कहा जाता है और मिडल लेयर भी कहा जाता है। जो थर्ड लेयर होती है उसे सी हॉरिजॉन कहते हैं, जो स्मॉल पीसेस होते हैं ना रॉक्स के, लंप जिसको बोलते हैं, टुकड़े से उनकी बनी होती हैं। उसके बाद आती है आपकी लेयर बेड रॉक, जो बहुत ही हार्ड होती है और उसको आप खोद नहीं सकते स्पेड वगैरह के साथ। ये हमने वीडियो में भी डिस्कस किया हुआ है, यहाँ पे भी देख लीजिए, जिस सॉइल की प्रोफाइल बताई है, ये आपकी बेड रॉक है, ये आपका सी हॉरिजॉन है, ये आपका बी हॉरिजॉन है, ये आपका ए हॉरिजॉन है। मोस्टली जो प्लांट्स की रूट्स होती हैं वो ए हॉरिजॉन में ही आती हैं, मीन्स फर्स्ट लेयर में ही होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है, रजिया ने एक कंडक्ट किया एक experiment in the field related to the rate of percolation rate के लिए। पर्कुलेशन रेट फाइंड करना था, जो हमने आपको ऑलरेडी वीडियो में बताया है पर्कुलेशन रेट क्या होता है। वो उसने ऑब्जर्व किया कि फोर्टी मिनट्स लगे टू हंड्रेड एम एल को मतलब एब्जॉर्ब होने में कि सॉइल के सैंपल में, तो उसका रेट ऑफ पर्कुलेशन बताइए। मैंने आपको वीडियो में भी बताया है कि पर्कुलेशन रेट किसके इक्वल होता है, कितना अमाउंट वाटर का जो एब्जॉर्ब हुआ है कितने टाइम में। जैसे कि यहाँ पे दिया था टू हंड्रेड एम एल वाटर था, फोर्टी मिनट में एब्जॉर्ब हुआ। जब आपने इसको डिवाइड किया zero zero cancel, four five ज़ा ट्वेंटी, फाइव मिलीलीटर पर मिनट, ये पर्कुलेशन रेट आ गया उस सॉइल के सैंपल का। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर नाइन है, explain how soil pollution and soil erosion could be prevented. आपको पता है सॉइल पोल्यूशन भी हो रहा है, सॉइल इरोजन भी होता रहता है, इससे हम कैसे बचाव कर सकते हैं, इसको कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। सबसे पहले सॉइल पोल्यूशन को कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, हमें मैन्योर्स यूज़ करना चाहिए, जिसे देसी खाद भी बोलते हो आप, एज ए केमिकल फर्टिलाइज़र की जगह। जो आपको पता है आप यूरिया वगैरह खेतों में लगाते हो, वो उसकी बजाय आप जो देसी खाद होती है जो काउ डंग केक्स वगैरह से बनती है उसका यूज़ किया कीजिए। इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है उसे देखना चाहिए रिलीज़ करने से पहले कि उसमें कौन से हानिकारक मटेरियल्स वगैरह रिलीज़ हो रहे हैं, उनको वहीं पे ख़त्म किया जाना चाहिए ताकि वो सॉइल के अंदर ना जा पाएँ। अवॉइड करना चाहिए यूज़ किसका, पॉलीथीन का, प्लास्टिक का, क्योंकि ये बाद में मिक्स हो जाते हैं सॉइल में, जिसके कारण सॉइल की जो क्वालिटी है वो ख़राब हो जाती है। नेक्स्ट आपका है सॉइल इरोजन। सॉइल इरोजन का सबसे बड़ा पहला कारण है डिफॉरेस्टेशन, मीन जंगलों की कटाई। तो इसलिए सॉइल इरोजन को रोकने के लिए क्या करना चाहिए, अफॉरेस्टेशन करना चाहिए। मीन्स हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स लगाने चाहिए। कहाँ पे, जहाँ पे हमने जंगलों की कटाई कर दी है। ऐसे भी लगाने चाहिए, लेकिन जंगलों की जो कटाई हुई है वहाँ पे प्लांट्स की बहुत नीड है।
अवॉइड करना चाहिए over grazing of grass land. Grass land को थोड़ी देर के लिए खुला भी छोड़ना चाहिए, ओवर ग्रेज किया जाता है, बार बार यूज़ किया जाता है। स्टेप फार्मिंग का यूज़ किया जाना चाहिए हिल रीजन में, स्टेप बाय स्टेप फार्मिंग। कभी एक किसी कोई फसल लगाइए, कभी कोई फसल लगाइए, एक ही फसल को बार बार मत लगाइए, इसके कारण भी सॉइल इरोजन होता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर टेन है, सॉल्व करना है आपको, एक क्रॉस वर्ड पजल है, क्लूज आपको यहाँ पे दिए गए हैं। प्लांटेशन प्रिवेंट्स इट, फर्स्ट आपको अक्रॉस में बताना है टू में, जिससे प्लांटेशन को प्रिवेंट कर सकते हो। तो प्लांटेशन आपके किसको प्रिवेंट करती है, वो तो सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करती है, लेकिन यहाँ पे देखिए थोड़ी सा सिर्फ ब्लू लाइन सी गई है, यहाँ पे सिर्फ इरोजन आएगा। नेक्स्ट है you should be ban to avoid soil pollution, किसका बैन, किस किस चीज़ पे बैन लगना चाहिए ताकि सॉइल पोल्यूशन को रोका जा सके, बचाव किया जा सके, वो है आपके प्लास्टिक्स बोल सकते हैं। Type of soil use for making pottery, किस टाइप की सॉइल है जिसको पॉटरी बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, वो आपकी आएगी क्ले। लिविंग ऑर्गेनिज्म कोई जो सॉइल के अंदर रहता है वो तो मैंने पहले आपको बताया था, और भी बहुत सारे इंसेक्ट्स वगैरह होते हैं, लेकिन अर्थवॉर्म तो है ही है। अब डाउन में देखना आपने, आपको हिंट दिया है desert soil erosion occurs, desert जो होता है रेतीला इलाके वहाँ है, वहाँ पे सॉइल इरोजन किसके कारण होता है। ऐसे मोस्टली जहाँ पे रेत नहीं होती वहाँ पे पानी के कारण, क्योंकि पानी जो है वो मिट्टी को बहा ले जाता है। अब जहाँ पे रेत होती है वहाँ पे रेत को कौन बहा ले जाता है, रेत को पानी तो बहा के लेती नहीं है, रेत को कौन ले जाता है, विंड ले जाती है, जिसके कारण वहाँ की सॉइल का इरोजन होता है। नेक्स्ट थर्ड पार्ट में पूछा है क्ले एंड लोम जो हैं वो सूटेबल हैं कौन से सीरियल्स के लिए, ये भी हमने वीडियो में आपको बताया गया है। क्ले और लोम जो है सूटेबल है आपके वीट के लिए। फोर्थ में आपको बोला है ये टाइप जो है सॉइल का ये होल्ड करता है बहुत ही कम पानी अपने अंदर, वो आपकी सैंडी सॉइल है, सैंडी सॉइल जो अपने अंदर ज़्यादा पानी को नहीं होल्ड करके रखती है। फिफ्थ क्वेश्चन पार्ट आपका कलेक्टिव नेम जो होता है लेयर्स ऑफ सॉइल का, उसे क्या बोलते हैं। लेयर्स ऑफ सॉइल का जो एक कलेक्टिव नेम है, ऐसे तो आप लेयर्स को हॉरिजॉन बोलते हैं, लेकिन सभी लेयर्स का जो एक कॉमन नाम जो है वो है आपका सॉइल प्रोफाइल। तो इसके साथ ही आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस्ट जो हैं वीडियो वो टाइम टू टाइम मिलती रहें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.